हेलो फ्रेंड तो welcome back to my YouTube channel OA food corner. आज की रेसिपी एक खट्टी मीठी रेसिपी जिसका नाम है नींबू का खट्टा मीठा सिंपल अचार। और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं नींबू का खट्टा मीठा अचार बनाना। तो यहाँ मैंने पाँच नींबू लिए हैं साफ़ सुथरा, ये देखिए, और इनको मैंने धुलाई करके रखा हुआ है। और साथ में मैंने लिया है नमक, मिर्च पाउडर और चीनी। इन चीज़ों का मैं इस्तेमाल करूँगा अचार बनाने में। तो अभी आपको एक साफ़ कपड़े से नींबू को पोंछ लेना है, जिससे इसमें पानी नहीं होना चाहिए। और पोंछने के बाद में अब मैं नींबू को काटूँगा। तो आपको नींबू के एक नींबू के चार टुकड़े करने हैं। जब भी मैं नींबू काटता हूँ मेरे मुँह से पानी आने लगता है, पता नहीं क्यों। आप लोगों के पता नहीं आ रहा है कि नहीं आ रहा है। आप चाहें तो छोटे-छोटे पीस भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने एक नींबू के चार टुकड़े कर लिए हैं और अब मैं इसमें मिलाऊँगा नमक। नमक डालने के बाद में अब मैं मिलाऊँगा इसमें red mirch powder. और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो हाथ से मिक्स कर सकते हैं इसको। और मिक्स करने के बाद में अब मैं एक कांच की जार लूँगा। यहाँ एक मैंने कांच का जार ले लिया है और उसके अंदर डालूँगा चीनी। दो या तीन टीस्पून आप नीचे चीनी डाल दीजिए और दो तीन टीस्पून ऊपर से डालेंगे। तो यहाँ मैंने तीन टीस्पून चीनी डाल दिया है नीचे। और उसके बाद जो मैंने नींबू में नमक और मिर्च पाउडर मिला के रखा है वो नींबू को इसके अंदर डाल दूँगा मैं। और ऊपर से फिर मैं करीब दो या तीन टीस्पून चीनी और डालूँगा। और इसको अच्छे से मैं मिक्स कर देता हूँ ढक्कन लगा के। देखिए मैंने ढक्कन लगा के इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। और इसको आप दिन में धूप में रखिए, जिससे क्या होगा कि हमारे नींबू है जल्दी गल जाएँगे और साथ में चीनी भी मेल्ट हो जाएगी। तो इसको अगले दिन मैंने चेक किया चौबीस घंटे बाद, तो देखिए जो चीनी थी हमारी मेल्ट हो चुकी है और साथ में नींबू ने जो है पानी छोड़ा हुआ है। इसको आप तीन से चार दिन धूप में रखिए, आपका नींबू पूरा गल जाएगा और एक स्वादिष्ट नींबू का अचार बनके तैयार हो जाएगा। Thank you for watching.